नमस्कार, आज मैं आपको छोटी जगन में बैगन कैसे लगाते हैं, वो बताती हैं, देखिए, कम जगह है, यहाँ पर मिट्टी है थोड़ी, इसमें बैगन लगाई है, एक ही बैगन में से, कितने अलग-अलग ब्रांच निकले हैं, देखिए, बहुत भेगन फल रहे हैं इसमें, चर पांच दिन में निकलते हैं, एक एक बैगन, शाही बहुत सरे इसमें, पूल लगे हैं, फूल भी बहुत खिल रहे हैं, काटा वाला बेकन है, बहुत सुन्दर हो रहा है, बहुत सारी इसमें ब्रांच निकले हैं, अलग अलग देखे, इसमें फूल ला रहे हैं, सबजे का जबह के, काफ़ी बड़ा हो गया है, देखे उपर तक गया है, देखे बेगन के ब्रांच, हड़ी बड़ा के फल लग रहा है, इसमें फूल के लिए हैं, काटा है बेगन ने, इसमें फूल के लिए हैं, इसमें फूल लगा है उसका बेगन, इसको तोड़ना, काटा चुट जाता है, समहल के तोड़ना पड़ता है, अगर समहल के नहीं तोड़नेंगी, तो इसमें देखे इंदर छुटके फलता है यह दो इसमें फूल के पड़ता है। समुल्टा कर दो जिए हुआ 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 इसे ही अंदर छुपके फलता है और इसकी दिखिए जड़ में से कितने सारे अलग अलग ब्रांच आ रहा है अगर थोड़े ही जग तो बेगन लगा देते हैं तो इसकी अच्छी खेती हो जाती है ज्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं है इसको घर का ही खाद डलिये कीचन वेश्ट का थोड़े से चावल डाल के जो पानी है वो डाल दीजे देखिए उसे कितना हिल्दी वेगन हुआ है और कितना हिए एक ही वेगन ने इतना ज़्यादा हुआ है धन्यवाद देखिए कितना हिए भानी हुआ है